Good evening students, I hope सभी हेल्दी होंगे और घर पे रह रहे होंगे और पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो बेटा इसी क्रम में हम साइंस का फर्स्ट चैप्टर, इसी क्रम में हम साइंस का फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है food where does it comes from. बेटा जो फूड है, फूड कहाँ से और कैसे हमें मिलता है, इसकी हम स्टडी करेंगे, है ना। तो बेटा इसी में क्रम में आगे स्टार्ट करते हैं हम। What did you eat at home today? आपने घर पे आज क्या खाया? Find out what your friend ate today. आपके फ्रेंड ने भी आज क्या खाया हमें देखना है, क्या ज्ञात करना है। Did you eat same kind of food yesterday and today? क्या आपने जो खाना था कल वही खाना खाया था जो आज खाया है, है ना। आगे देखते हैं। We all eat different kind of food at different time, is not it? क्या जो आपके डिफरेंट काइंड का हम लोग क्या अलग-अलग अलग-अलग अवसर पर यानी अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग फूड खाते हैं। तो बेटा आगे बढ़ते हैं। हेडिंग नंबर है 1.1 फूड वैरायटी। फूड की वैरायटी यानी फूड की किस्में, कौन-कौन सी किस्में होती हैं फूड की, क्या-क्या किस्म होती हैं फूड की, तो वो बेटा हम देखते हैं बेटा इसमें। हाँ, विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थ, है ना। एक्टिविटी दे रखी है, इसके लिए एक्टिविटी करेंगे हम। एक्टिविटी में दे रखा है आपके ask your friend, ask your friend in the school about item they would be eating during a day. अपने फ्रेंड से, आपको जो फ्रेंड्स हैं क्लास में आपको पूछना है कि एक दिन में उन्होंने इस जो आज के दिन कौन कौन सा खाना खाए हैं, है ना। तो सभी फ्रेंड से पूछना है। See I sorry see if you can also get this information from, from friends staying at different states of India. बेटा ये वाले जो आपके ये क्वेश्चन है ना बेटा, ये आपके मान लो कि आपकी क्लास में कोई डिफरेंट स्टेट का कोई बच्चा पढ़ रहा है, उसे भी आप ये क्वेश्चन पूछ सकते हो, है ना। तो आगे देखते हैं। List all the item in your notebook, give in table number in table 1.1 for as many friends as possible. बेटा यहाँ पे जो आपकी टेबल दे रखी है 1.1, यहाँ पे आपको स्टूडेंट के नाम दे रखे हैं और फ्रेंड के नाम दे रखे हैं। जितने पॉसिबल हो सके इस आपको लिस्ट को और आगे बढ़ाना है, है ना। जैसे कि आपने यहाँ पे अपना फ्रेंड का नाम लिखा, आज उसने क्या खाया यहाँ पे देखते हैं, है ना। दूसरे फ्रेंड का नाम लिखा यहाँ पे और उसने क्या खाया, तीसरे का नाम। बेटा ऐसे ही हम इस लिस्ट को क्या करेंगे, आगे बढ़ाते जाएंगे, है ना। तो आगे देखते हैं बेटा इसमें हम्म, आगे देखते हैं इसमें। There seems to be much variety in food that variety in the food that we eat. देखिए बेटा, बहुत सारी वैरायटी जो होती हैं उनको हम खाते हैं। What are these food item made of. और बेटा जो आप हम लोग बहुत सारी जो खाना है, अलग-अलग प्रकार का खाना है वो हम खाते हैं ना, वो कहाँ से हमें मिलता है, किस आइटम्स का मिला बनता है, है ना। जैसे आपका चावल है, चावल के से जो आपके हम लोग का खाएँगे, जैसे आपका कढ़ी चावल या कोई भी चीज़ है, कोई भी सब्जी बनाई, तो बेटा वो किसका बन रहा है, तो कौन से आइटम से बना हुआ है, ये हम देखते हैं इसमें। Think about rice cooked at home. We take raw rice and boil it in water. Just two material और ingredients are needed to prepare a dish of boiled rice. बेटा जो राइस होते हैं बेटा, अब देखो आपको पता है कि जैसे हमें सब्जी बनानी है तो सब्जी के लिए, या फिर आप किसी की सब्जी बना रहे हो तो उसके लिए हमें सब्जी चाहिए, है ना, और जो, जो स्पाइसेस होते हैं वो भी चाहिए, है ना, तो पानी चाहिए। तो बेटा एक मटेरियल बनाने के लिए हमें आपकी दो या दो से अधिक चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ती है, है ना, संगठनों की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि हमने क्या है, राइस, बॉइल्ड राइस बनाए तो उसके लिए क्या चाहिए हमें, कच्चे राइस चाहिए और पानी चाहिए। इसको हमने उबाल दिया और हमारी डिश क्या है, तैयार हो गई, है ना। तो आगे देखते हैं बेटा इसमें हम लोग, on other hand some food items are made of many ingredients. जबकि कुछ आपकी जो, आ, डिशेस होती हैं, फूड आइटम्स होते हैं, वो एक से अधिक, एक से अधिक बहुत सारे जो आपके कह सकते हैं कई सारे इंग्रेडिएंट्स पड़ते, पड़ते हैं उसमें, है ना। To prepare vegetables curry we need different kind of vegetables, salt, spices, oil and so on. देखिए बेटा, जो हमें आपकी जैसे बहुत आपकी कोई आपकी वेजिटेबल तैयार करनी है, हमें सब्जी तैयार करनी है, उसकी करी तैयार करनी है, तो बेटा उसके लिए हमें चाहिए अलग प्रकार की वेजिटेबल्स चाहिए, सॉल्ट चाहिए, स्पाइसेस चाहिए, ऑयल चाहिए और बहुत सारी चीज़ें और भी चाहिए हमें, है ना। तो बेटा हम कह सकते हैं कि जो आपका फूड बनाने के लिए, फूड आइटम बनाने के लिए हमें कई सारे इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होती है, है ना। तो बेटा इसी क्रम में आपकी एक्टिविटी नंबर टू दे रखी है। एक्टिविटी नंबर टू में देखेंगे हम लोग, है ना। देखते हैं इसमें चूज सम फूड आइटम, है ना, listed in table number one point one. आपको क्या करना है, कुछ आइटम आपको सेलेक्ट करने हैं, चूज करने हैं, है ना। And try to find out what ingredients are use to prepare these. बेटा जैसे आपको कुछ आपके टेबल में दे रखे हैं ना, आपको अभी मैं बता रहा हूँ आपको, तो बेटा उसको क्या करना है आपको, आ, हमें देखना है कि जिस आपके जो फूड आइटम है उसको बनाने के लिए कौन-कौन से इंग्रेडिएंट हमें ज़रूरत पड़ रही है, है ना। आगे देखते हैं, And try to find out ingredient are used to prepare these by discussing with your friends and elders at home. और बेटा इन किस चीज़ों की ज़रूरत पड़ रही है आपको अपने फ्रेंड से डिस्कस करिए और अपने मम्मी पापा से, पेरेंट्स से डिस्कस करिए, है ना। List them in table 1.2। Some example are given here. Add some more items to food list. बेटा आपकी कुछ आपकी जो लिस्ट में कुछ आपके फूड आइटम्स दे रखे हैं, यहाँ पे आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं। जैसे पहला फूड आइटम है आपका रोटी ऑब्लिक चपाती, है ना। तो बेटा रोटी बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, देखो आपका यहाँ पे दे रखा है कि आटा और वाटर, है ना। बहुत से लोग इसमें साल्ट भी डालते हैं ना रोटी में, तो वो भी, और बहुत से लोग नहीं डालते, है ना। तो यहाँ पे हम साल्ट भी लिख सकते थे। अब बेटा आपको दाल बनानी है, दाल के लिए क्या चाहिए, पल्सेस चाहिए आपको, वाटर चाहिए, सॉल्ट चाहिए, ऑयल चाहिए, घी चाहिए और स्पाइसेस चाहिए, है ना, तभी तो हमारी दाल बनेगी। अब बेटा यहाँ पे और कोई आपकी कोई, जैसे हम वेजिटेबल्स ले लेते हैं, वेजिटेबल्स ले लेते हैं यहाँ पे हम लोग वेजिटेबल्स ले लेते हैं। वेजिटेबल्स के लिए क्या चाहिए हमें, आपका घी चाहिए, हमें साल्ट चाहिए, ऑयल चाहिए, वेजिटेबल्स चाहिए, है ना। तो बेटा ऐसे ही करके हम इस लिस्ट को क्या करेंगे, बढ़ाते जाएंगे, है ना, इस लिस्ट को आगे तक बढ़ाते जाएंगे, है ना। अब बेटा देखते हैं हम इसमें आगे, हम्म, what we find, what we find, what do we find, हमने क्या देखा इसमें। Do we find some ingredient common for different food item, discuss in class. So so where do these ingredients come from. बेटा देखो आपने देखा होगा कि बहुत सारे आपके फूड आइटम्स होते हैं, उनको बनाने के लिए कुछ आपके इंग्रेडिएंट्स होते हैं, वो क्या सेम होते हैं। जैसे आपने देखा होगा वाटर है, आपको आ, रोटी बनानी है तो वाटर चाहिए, है ना, वेजिटेबल्स बन-, बनानी है तो वाटर चाहिए, राइस बनाने है तो वाटर चाहिए, है ना। और बेटा वेजिटेबल्स के साथ जैसे आपको बहुत सारी वेजिटेबल्स बनानी है अलग-अलग, तो उसमें क्या चाहिए आपको, स्पाइसेस चाहिए, ऑयल चाहिए, है ना, तो चाहिए नहीं चाहिए। तो बेटा कुछ है आपके इंग्रेडिएंट्स होते हैं बेटा सेम टू सेम होते हैं, है ना। आगे देखते हैं बेटा अगली हेडिंग है आपकी 1.2 फूड मटेरियल्स एंड सोर्सेस, है ना। फूड मटेरियल्स होते हैं और उनके क्या-क्या सोर्स होते हैं, है ना। आगे बढ़ते हैं बेटा इसमें।
It may be easy for us guess the source of food, some, some of the ingredient that we listed in table number one point, sorry, 1.2, fruit and vegetables for instance. देखिए बेटा, आपको यहाँ हम यहाँ पे जो पढ़ रहे हैं ना, यहाँ पे हम पता चलेगा कि कुछ आपको जो टेबल में दे रखे थे इंग्रेडिएंट्स, जो, जो कि क्या आपको वेजिटेबल्स या फ्रूट हैं वो हमें कहाँ से मिलते हैं, है ना। तो बेटा यहाँ पे हम देखते हैं आगे, where do they comes from, और बेटा जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो कहाँ से आए, है ना। Plants of course, of course क्या होगा, प्लांट्स जरूरी किससे मिलते हैं हमें सारे, जो देखो आपको ऑयल है ये किससे मिल रहा है, आपको प्लांट से मिल रहा है। स्पाइसेस किससे मिल रहे हैं आपके, प्लांट से मिल रहे हैं। वेजिटेबल्स किससे मिल रहे हैं, प्लांट से मिल रहे हैं। तो ज़्यादातर जो हमें आपके फूड इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो किससे मिलते हैं हमें बेटा, आपके प्लांट से मिलते हैं, है ना। आगे देखते हैं, what are the source of rice और वीट। बेटा राइस और वीट के, वीट के क्या सोर्स है, यानी चावल और गेहूं के क्या सोर्स हैं। You may have seen paddy और wheat field with row and rows of plants which give us grains, है ना। देखिए यहाँ पे मैंने आपको पढ़ा था, पढ़ाया था यहाँ से, you may have seen paddy और wheat field with row and row of plant which give us this grain. बेटा आपने देखा होगा कि जो खेतों में आपने देखा होगा कि जो पैडी है और आपके जो, अ, वीट्स होते हैं, यानी धान और जो आपका, उम, गेहूँ होता है, उनको आपको खेत में देखा हो, उनकी कई सारी रो लगी देखी होंगी, बहुत सारी रो लगी देखी होंगी। और बेटा उन्हीं रो से, उन्हीं फील्ड से जो होते हैं ना, उन्हीं से हमें क्या मिलता है आपका, अ, जो आपके ग्रेन्स होते हैं, जो अनाज होते हैं, वही हमें मिलते हैं, है ना। And then, and then there are food items like milk, egg, meat, chicken, fish, prawns, beef, pork and such other which comes from animals. देखिए बेटा, कुछ आपको खेतों के अलावा, कुछ खेतों के अलावा क्या है, हमें आपके कुछ आपके एनिमल्स जैसे प्लांट्स के अलावा क्या है, हमें कुछ आपके एनिमल्स से भी मिलते हैं। जैसे आपका, आ, मिल्क है वो एनिमल से मिलता है, है ना। और एग है वो हमें मुर्गी से मिलता है, मीट हमें जानवर का मिलता है, और जो बेटा चिकन होती है वो मुर्गी होती है, है ना। फिश होती है बेटा, जो भी मछली मछली होती हैं, और प्रॉन्स भी एक तरह की आपकी झींगा झींगा जो होती है आपकी, वो भी एक क्या होती है, मछली होती है।
बीफ जो होती है बेटा आपका जो गाय का मांस होता है। पोर्क जो होता है बेटा आपका सुगर का मांस होता है। And such other which come from animals. और बहुत सारे जो आप होते हैं ना आपके सोर्स, जो आपके फूड होते हैं, सोर्स मटेरियल होते हैं, वो किससे मिलते हैं हमें? एनर्जी से, सॉरी एनिमल से मिलते हैं, है ना। अब बेटा इसमें एक्टिविटी नंबर थ्री देखेंगे। एक्टिविटी नंबर थ्री देखेंगे इसमें। एक्टिविटी नंबर थ्री में देखते हैं, let us take the food item listed earlier and try the find where they comes from, the ingredient and their sources. बेटा यहाँ पे हम देखते हैं जो हमने जो पहले लिस्ट बनाई थी उसमें जो इंग्रेडिएंट दे रखे थे उनके हम सोर्स जानने का प्रयास करते हैं, है ना। जैसे इसमें देखते हैं some examples are shown in table number one point three, जिसमें से कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, वन पॉइंट थ्री टेबल दे रखी है, इसमें दे रखे हैं, है ना। आगे देखते हैं more example to this list. और बेटा और भी आपके एग्जाम्पल हैं जो हमें जो फिलिंग जो ब्लैंक्स दे रखी हैं उसमें हमें पूरा करना है, है ना। आगे देखते हैं बेटा इसमें इस लिस्ट को देखते हैं हम। जैसे आप सभी लोगों ने इडली खाई होगी जो कि साउथ इंडियन फूड है, है ना। तो बेटा इडली के लिए हमें क्या चाहिए? राइस चाहिए। और राइस बेटा हमें कहाँ से मिलता है? प्लांट से मिलता है, है ना। उड़द की दाल, जो उड़द उड़द दाल होती है ना, जो काली वाली दाल होती है, उड़द दाल होती है, जो किससे कहाँ से मिलती है हमें? प्लांट से मिलती है, है ना। बेटा सॉल्ट, सॉल्ट आपको पता है जिसका सोर्स क्या है बेटा? सी। क्या सोर्स है इसका? सी सोर्स है, है ना। ये क्या हमें सी से मिलता है। और बेटा जो आपका जो सॉल्ट है बेटा कुछ जगह पे क्या है आपका पहाड़ों से क्या निकाला जाता है, माइनिंग की जाती है पहाड़ों से, है ना। वाटर, अब बेटा वाटर के सोर्स तो बेटा सबको पता होंगे, वाटर के सोर्स सबको पता है, पता होंगे, लेकिन कुछ बच्चे कहते हैं कि सर हमें जो वाटर है बेटा वो समरसेबल से मिलता है, नल से मिलता है। तो बेटा ऐसा कुछ नहीं है, ये तो क्या होते हैं आपके पानी को ड्रिल करने के क्या तरीके होते हैं, है ना। सोर्स क्या होते हैं बेटा, जो अंदर से हम पानी निकालते हैं उसको हम कहते हैं अंडरग्राउंड वाटर। जो हम नीचे से पानी निकालते हैं, धरती के नीचे से पानी निकालते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? अंडरग्राउंड वाटर। और बेटा लेक्स हैं, पॉन्ड है, रिवर है, सी है, ओशंस हैं, है ना। ये सभी क्या है बेटा? वाटर के रिसोर्सेस हैं, सोर्सेस हैं, ठीक है। अब बेटा देखते हैं आगे, अगली आपका जो फूड आइटम है खीर। अगला फूड आइटम क्या है आपका? खीर है। खीर है उसमें आपको क्या चाहिए? देखो मिल्क हमें कहाँ से मिलता है? एनिमल से मिलता है, है ना। राइस, राइस हमें कहाँ से मिलती है बेटा आपकी?
आ, प्लांट से मिलता है, है ना। शुगर बेटा चीनी होती है, आप सभी को पता है, जो शुगर होती है जो किससे बनाई जाती है, शुगर केन, शुगर केन से बनाई जाती है, गन्ने से बनाई जाती है, है ना। और ये हमारा रह गया था चिकन करी, यानी जो आपकी मुर्गी बनाने के लिए जो मुर्गा होता है, चिकन करी कहते हैं ना उसको। चिकन कहाँ से मिलता है, एनिमल से मिलता है। स्पाइसेस हमें कहाँ से मिलेंगे, प्लांट से मिलेंगे। ऑयल और घी कहाँ से मिलता है, प्लांट और एनिमल्स दोनों से मिलता है ना। एनिमल्स से कौन सा जो क्या मिलता है हमें, घी। देखिए आपको पता है घी बनाने के लिए हमें क्या है, दूध चाहिए, और दूध हमें कहाँ से मिल रहा है, आपका एनिमल से मिल रहा है। तो बेटा ऑयल और घी क्या हो गया आपके एनिमल से, जो आपके, आ, जो एनिमल से मिलने वाला क्या हो गया, घी हो गया। और जो आपका ऑयल होता है जो प्लांट से मिलता है, जैसे आपका मस्टर्ड ऑयल है, है ना, सोया ऑयल है, है कि नहीं है। और बेटा सनफ्लावर का ऑयल है, आ, तिल ऑयल है, सीसमेम ऑयल है, है ना। तो आगे देखते हैं बेटा, इसी को हम इसी में आगे देखते हैं। What do we conclude from activity 3? हमने एक्टिविटी 3 से क्या निष्कर्ष निकाला है ना। Plants are the source of the food ingredient like grains, cereals, vegetables and fruits. बेटा जो आपके प्लांट्स होते हैं, हम दे बेटा आपको टेबल नंबर 3 दे रखी थी, उसमें आपके जो सोर्सेस हैं उनकी बात कर रहे हैं हम लोग। जो प्लांट से क्या-क्या सोर्स, क्या-क्या हमें जो फूड हैं, फूड के आइटम्स हैं, उनके क्या-क्या सोर्स हैं इंग्रेडिएंट के। तो बेटा जो ग्रेन्स में कहाँ से मिलते हैं हमें, आपके प्लांट से मिलते हैं, जो अनाज होते हैं। और जो सीरियल्स होते हैं वो भी हमें क्या है यहाँ से आपके, अ, जो, अ, प्लांट्स हैं वहाँ से मिलते हैं। वेजिटेबल्स और फ्रूट्स सभी क्या हमें प्लांट से मिलते हैं, है ना। Animals, animals provide us milk, meat product and eggs. Cow, goat and cow, goat and cow, goat and buffaloes are some common animal. Some con-, common animals which give us milk. बेटा देखिए कि आपको पता है कि जो एनिमल्स होते हैं हमें क्या प्रोवाइड करवाते हैं, आपके मिल्क प्रोवाइड करवाते हैं, आ, मीट होती है वो प्रोवाइड करवाते हैं, एग्स होते हैं वो प्रोवाइड करवाते हैं। Cow, goat and buffaloes are some common animal which give us milk. बेटा जो आपकी गाय है, बकरी है और बफेल भैंसों हैं, जो आप भैंसें हैं आपकी, जो सभी क्या है आपकी हमें दूध प्रदान करने वाली कॉम-, कुछ कॉमन क्या है आपके एनिमल्स हैं, है ना। Milk and milk products, milk and milk products like butter, cream, cheese, curd are use all over world. बेटा आप सभी को पता है कि जो बेटा मिल्क प्रोडक्ट होते हैं, जैसे कि आपका बटर है, मक्खन है, क्रीम है, चीज़ है और बेटा दही है, ये बेटा सभी पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में यूज़ किए जाते हैं। Can you name some other animals which give us, जो आपके दूध देते हैं ना, गिव अस मिल्क। बेटा क्या आप और एनिमल्स के नाम बता सकते हो जो कि हमें क्या दूध दे सकते हैं? ये तो इन्हें तो हम जानते हैं जो मैंने आपको नाम बता दिए, कुछ और एनिमल्स भी होते हैं जो कि क्या होते हैं आपके दूध देते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बेटा हम इसमें हेडिंग नंबर है आपकी 1.3, 1.3 plants parts and animals part, animals products as food. बेटा जो प्लांट्स के पार्ट हैं और फूड हैं वो क्या-क्या होते हैं, है ना, वो देखते हैं हम यहाँ पे। ठीक है, तो बेटा यहाँ पे देखते हैं आगे, plants are one source of our food, which parts of a plant are these. देखिए जो प्लांट्स होते हैं बेटा वो क्या होते हैं, हमारे जो भोजन का मुख्य रूप होते हैं। और बेटा उनका हम कौन सा पार्ट है, उनका जो कौन सा पार्ट है प्लांट का जिसे हम खाते हैं, है ना। तो बेटा इसमें देखते हैं, we eat many leafy vegetables, हम क्या है बहुत सारी पत्तेदार सब्जियाँ खाते हैं। We eat fruit some plants, और कुछ प्लांट्स के हम क्या क्या फ्रूट खाते हैं, फ्रूट खाते हैं। Sometimes root, sometime stem, even flower. बेटा कभी कभी क्या हम देखो आपने देखा हो किसी पत, किसी आपके प्लांट के हम क्या कहते हैं सब्जी, सब्जी के लिए हम क्या कहते हैं आपके, आ, लीफ होती है उन्हें खाते हैं, किसी का स्टेम खाते हैं, किसी का हम खाते हैं फ्रूट खाते हैं, और किसी की तो हम क्या करते हैं आपके फ्लावर्स को ही खाते हैं, है ना। जैसे आपने देखा होगा कचनार देखा होगा, और बहुत से लोग बेटा आपके, आ, जो हम कहते हैं कचनार हो गई, एक हो गया आपका जो, आ, पंपकिन होता है, कद्दू होता है, उसके फ्लावर्स को भी क्या कर-, करते हैं वो खाते हैं, है ना। बहुत से आपके प्लांट ऐसे होते हैं जिनके फ्लावर्स की भी आपकी वेजिटेबल्स बनाई जाती है, है ना। आगे देखते हैं बेटा इसमें, जैसे आप देख सकते हो, आ, आप जो, आ, ठंडाई बनाते हो, ठंडाई बनाने में आपके लिए, आ, क्या रोज़ की जो लीफ होती है उसका यूज़ करते हैं। तो बेटा हो गया ना, हो गया वो आपकी रोज़ की जो आपकी, आ, पेटल्स होती हैं, है ना, उनका यूज़ करते हैं, तो वो क्या हो गया आपका फ्लावर हो गया, हो गया नहीं हो गया। आगे देखते हैं बेटा, Paheli want to know if any of our food comes from source other than plants and animals. Paheli जानना चाहती है कि हमारे भोजन का जो पौधे और आपके जंतुओं के अलावा कोई अन्य सोर्स है कि नहीं है, है ना। तो बेटा कोई और तो सोर्स है नहीं, क्यों जब सारा खाना क्या है हमें आपका प्लांट से मिलता है और एनिमल से मिलता है, है ना। कोई और सोर्स है नहीं, है ना। और बेटा जो नमक वगैरह है वो पानी है वो अलग का सोर्स है, है ना। आगे देखते हैं बेटा इसमें, है ना।
You ever, you ever eaten pumpkin flowers dip in rice paste fried, try it. बेटा आपने, आपको क्या करना है, जो आपके पंपकिन के फ्लावर्स होते हैं उसको राइस के पेस्ट में, जो राइस का पेस्ट बना लिया हमने और उसको क्या है डिप करना है उसमें, डिप करके उसको क्या करना है फ्राई करना है, और फ्राई करके आप इसको खा के देखिए, आप ट्राई करिए इसको, है ना। Some plants have two or more edible parts. बेटा कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनके दो या दो से अधिक एडिबल पार्ट होते हैं, खाने योग्य भाग होते हैं, है ना। जैसे बहुत से के देखो आपने देखा होगा मूली, है ना, मूली देखा होगा आपने, तो बेटा मूली की हम क्या लीफ भी खाते हैं उसमें, है ना, खाते कि नहीं खाते हैं। और बेटा उसकी हम लोग आपकी रूट होती है उसको भी खा लेते हैं, खाते कि नहीं खाते हैं, है ना। तो देखो इसमें seeds of mustard plant, seeds of mustard plant give us oil and leaves are used, used as a vegetable. Can you think of different parts of banana plants that are used as food? Think of more example where many parts of a single plants are used as food. देखिए आपने देखा होगा कि जो आपके जो सीड होते हैं जिसके मस्टर्ड के, सरसों के, जिसको हम क्या करते हैं आपका, जिससे हमें ऑयल मिलता है। और आपने जो देखा होगा कि जो सरसों का जो पेड़ है उसकी लीफ की क्या सब्जी बनाई जाती है, तो टू पार्ट्स खा ली, टू, टू पार्ट्स हैं उसके यूज़ कर लिए गए खाने में, है ना। तो बेटा ऐसे ही आपको जो बनाना है उसका देखना है हम बनाने के कितने पार्ट्स को यूज़ करते हैं खाने में, है ना। और ऐसे और भी आपका हमें सिंगल प्लांट्स का नाम बताने हैं, ऐसे एग्जाम्पल बताने हैं जिसके क्या दो या दो से अधिक पार्ट्स क्या खाए जाते हैं, है ना। ठीक, ओके। अब बेटा आज के लिए हम इतना ही पढ़ाते हैं, तो कल की क्लास में हम इससे आगे पढ़ाएंगे और भी आपको बहुत सारी चीज़ें बताएंगे। Thank you.